नमस्ते, JS Recipe 24 में आप सबका स्वागत है। मूड रिफ्रेशिंग करने वाला और टैंगी फ्लेवर वाला नींबू पानी की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर के नींबू लिए हैं। ग्रीन कलर के नींबू का जो नींबू पानी है वो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मिंट के पत्ते, दो नींबू का रस मैंने पहले से निकाल के रखा है। काला नमक, सफ़ेद नमक, काली मिरी बारीक की हुई, भुने हुए जीरे का पाउडर और शक्कर जिसे मैंने पीस के लिया है। यहाँ पे मैंने दो ग्लास नींबू पानी बनाने के लिए सामग्री ली है। अब हम लेंगे एक बर्तन, उसमें डालेंगे थोड़ा पानी। पानी में नींबू का रस, काला नमक। काले नमक से हमारे नींबू पानी को बहुत ही टैंगी फ्लेवर आता है। काली मिरी, सफ़ेद नमक, जीरा पाउडर और पीसी हुई शक्कर। मिंट के पत्तों को हम बारीक करके डालेंगे, इससे इनका टेस्ट इन्हांस होता है। आप यहाँ पे पानी ठंडा भी ले सकते हो या फिर आइस क्यूब भी डाल सकते हो। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। शक्कर हमारी पिसी होने से वो बहुत जल्दी पानी में घुल जाती है। देखिए अभी सभी चीज़ें अच्छे से घुल चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो ग्लास पानी। अभी हमारा नींबू पानी बनके तैयार है। इसे हम सर्विंग ग्लास में निकालेंगे। बिल्कुल दो मिनट में ये नींबू पानी बनके तैयार होता है। नींबू हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जिससे हमारी पाचन क्रिया बेहतर रखने में मदद मिलती है। साथ में अन्य रोगों से लड़ने में भी मदद मिलती है। तो आप इसे ज़रूर बना के देखिए। और अगर आपको मेरी नींबू पानी की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching video. नमस्ते।